Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज के इस सेशन में हम देखने वाले हैं पॉलिटी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होने वाले हैं और ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और कितना स्कोर रहता है आपका इस क्लास में वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखिए अगर आप Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं मैं एक बार बता देता हूँ। लाइव क्लासेस होंगी, स्ट्रक्चर कोर्सेज होंगे, अनलिमिटेड एक्सेस होगा दोस्तों, वीकली टेस्ट होगा, पर्सनल गाइडेंस मिलेगी, टेस्ट एनालिसिस मिलेगा, एक्सपर्ट गाइडलाइन मिलेगी, स्टडी मटेरियल मिलेगा, स्टडी प्लान मिलेगा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। जब आप अनअकैडमी प्लस को ज्वाइन कर लेते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको एक साथ मिल जाती है और आप अपने एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। और किसी भी एग्जाम के लिए आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं अनअकैडमी पर, चाहे ssc हो, बैंक, railway, यूपीएससी, तो उसके लिए आपको ये कोड अप्लाई करना होता है S T U D Y one zero, यानी कि स्टडी टेन कोड आपको अप्लाई करना है विदाउट एनी स्पेस, और आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ। ठीक है, अभी सफलता बैच स्टार्ट हो रहा है ssc कैटेगरी में, complete batch on general studies ये भी स्टार्ट हो रहा है थर्ड नवंबर से, आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। और कौन सा सब्सक्रिप्शन सबसे बेस्ट रहेगा, यानी कि कितने मंथ का सब्सक्रिप्शन बेस्ट रहेगा ये भी आप देख सकते हैं। देखिए ट्वेंटी फोर्थ मंथ का अगर आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो three hundred twenty five per month आपको मिल जाता है, और अगर आप सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो नाइन हंड्रेड पर मंथ आपको मिलता है। तो आपके लिए बेस्ट कौन सा रहेगा आप चूज़ कर सकते हैं, या तो ट्वेल्व मंथ का बेस्ट रहेगा या फिर ट्वेंटी फोर मंथ का। और इसके लिए आपको रेफरल कोड अप्लाई करना है स्टडी टेन, इस कोड को आप अप्लाई करके ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को, पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक मौलिक अधिकार नहीं है? Which of the following is not a fundamental right. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा नन, यानी कि कोई नहीं, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कोई भी फंडामेंटल राइट नहीं है। ये आपका पहला क्वेश्चन था। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, राज्यों में विधान परिषद का उन्मूलन किस अनुच्छेद से संबंधित है? और देखिए आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों जो सही आंसर होगा वह आपका आर्टिकल 169 हो जाएगा। ठीक है, राज्यों में विधान परिषद का उन्मूलन किस अनुच्छेद से संबंधित है? ये आपका आर्टिकल 169 से है। अच्छा, वो आर्टिकल 168 और 170 के बारे में भी देख लेते हैं। आर्टिकल 168 बताता है राज्यों में विधानमंडल का गठन। ठीक है, ये आर्टिकल 168 में आता है। और 169 में मैं बता चुका हूँ, 170 में बता देता हूँ, विधानसभा की संरचना 170 यानी कि आर्टिकल 170 बताता है composition of the legislative assembly, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें महिलाओं को आरक्षण प्रदान किया है? निम्नलिखित में से किसमें महिलाओं को आरक्षण प्रदान किया गया है, जल्दी से बताइए। देखिए दोस्तों, महिलाओं को आरक्षण पंचायत में भी है और नगर पालिका में भी है, यानी कि बोथ इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब जो आपका पंचायत में है वो किस आर्टिकल में आता है और नगर पालिका में किस आर्टिकल में आता है ये भी मैं बता देता हूँ। तो देखिए आर्टिकल 243 डी हमें बताता है कि पंचायतों में सीटों का आरक्षण होगा, ठीक है, reservation of seat in panchayat. Article 143 T हमें बताता है कि नगर पालिकाओं में भी सीटों का आरक्षण होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको पता चल गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि राज्य लोक सेवा आयोग का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों। तो भाई इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? राज्य लोक सेवा आयोग का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये आर्टिकल 315 में किया गया है, ठीक है। अब आर्टिकल 312 और 316 क्या बताता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। आर्टिकल 312 बताता है अखिल भारतीय सेवा यानी कि ऑल इंडिया सर्विसेज, और आर्टिकल 315 मैं बता चुका हूँ। आर्टिकल 316 क्या बताता है? सदस्यों की नियुक्ति और पद, appointment and term of office of members, ठीक है। तो ये आपको भाई याद रखने हैं, जितने भी एक्स्ट्रा पॉइंट बता रहा हूँ ये भी सारे इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद बंधुआ मजदूरी पर प्रतिबंध लगाता है? Which of the following article ban forced labour. तो ये जो फोर्स्ड लेबर पे दोस्तों प्रतिबंध लगाता है आर्टिकल कौन सा है? 23 है, ठीक है। आर्टिकल 23 जो है वो prohibition of traffic in human being and force labour, यानी कि मानव तस्करी एवं बाल श्रम पर निषेध करता है। आर्टिकल 24 भी इंपॉर्टेंट है, ये आर्टिकल 24, 23 में बता चुका हूँ। आर्टिकल 24 क्या बताता है? आ, बिल्कुल prohibition of employment of children in factories, यानी कि कारखाने आदि में बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध, ये आर्टिकल 24 बताता है। 23 और 24 में थोड़ा सा मतलब डिफ्रेंशिएट करने में प्रॉब्लम होती है, जब एग्जाम में आता है तो कन्फ्यूजन हो जाता हो जाता है, इसलिए मैंने दोनों को साथ में लिखा, आपको बताया भी और आपको समझ में भी ये आ गया होगा। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन आता है, कौन सा मौलिक अधिकार केवल भारत के नागरिकों को उपलब्ध है? Which fundamental right is available only to a citizen of India? बताइए भाई। तो देखिए ऐसे कुछ फंडामेंटल राइट्स होते हैं दोस्तों, चार पांच, जो कि केवल इंडियंस को ही मिलते हैं, यानी कि इंडियंस के लिए ही अवेलेबल होते हैं, और उसमें से एक आर्टिकल 15 है, ठीक है। बाकी जो 14 है, 21 है, 21 ए है, ये सभी फॉरेनर्स और इंडियंस दोनों के लिए होता है, बट आर्टिकल जो 15 है वो केवल इंडियंस के लिए होता है। मैं बता देता हूँ कौन कौन से आर्टिकल जो हैं दोस्तों जो फंडामेंटल राइट है और ये केवल इंडियंस के लिए है। आर्टिकल 15 मैं बता चुका हूँ, 16 भी केवल इंडियंस के लिए है, 19 भी केवल इंडियंस के लिए है और आर्टिकल 29 एंड 30 भी केवल इंडियंस के लिए है। ऑलराइट, समझ में आ गया आप सभी को, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा आ, सही नहीं है दोस्तों। यहाँ पे प्लीज़ इसको करेक्ट कर लेना, सही नहीं होगा। तो which of the following is not correct, तो बता दीजिए इनमें से कौन सा सही नहीं है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आर्टिकल 148 लिखा है पावर ऑफ the CAG यानी कि कैग, और आर्टिकल 165 लिखा है एडवोकेट जनरल, ठीक है। तो 165 बिल्कुल सही लिखा है, आर्टिकल 76 अटॉर्नी जनरल लिखा है, है ना। बट यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, आर्टिकल 148 गलत लिखा है। आर्टिकल 148 जो है ये comptroller and auditor general of India के लिए है, सॉरी के लिए नहीं है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, देखिए भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के लिए 148 है और 149 है duties and power of the comptroller and auditor general of India. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है ध्यान से पढ़ लेना भाई, कभी आप बोलो पावर ऑफ द कैग है, और वैसे क्या है यहाँ पे सीएजी यानी कि comptroller and auditor general of India के लिए है आर्टिकल 148, ठीक है। और जो पावर है ना वो 149 में है, ठीक है। यहाँ पे 148 में था जो गलत था, 149 में पावर है। मतलब आप समझ गए ना मैं जो समझाना चाह रहा हूँ आप लोगों को, कंफ्यूज मत होइए। 148 और 149 दोनों में मैंने डिफ्रेंशिएट करके यहाँ पे लिख दिया है, अब आप आराम से पढ़ के समझ लेना भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। संसद की सदस्यता हेतु योग्यता किस अनुच्छेद से संबंधित है? Qualification for membership of parliament is given under which article? तो अगर मैं बात करूं दोस्तों किस आर्टिकल के तहत, तो right answer is article 84, option D हो जाएगा राइट आंसर, आर्टिकल 84। यहाँ पे अगर मैं बात करूं दोस्तों आर्टिकल 83 की और 84 की, दोनों में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है। संसद के सदनों की अवधि होती है आर्टिकल 83 में, और संसद की सदस्यता के लिए योग्यता आर्टिकल 84, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों आपको याद रखने हैं, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, लोकसभा उपाध्यक्ष का प्रावधान किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? बता दीजिए भाई। Under which article the provision of Lok Sabha deputy speaker given? तो यहां पे अगर मैं बात करूं दोस्तों आर्टिकल 93 में है, ठीक है। Under which article provision of Lok Sabha deputy speaker given, article 93। अब आर्टिकल 89 और 94 और 95 के बारे में बता देता हूं। आर्टिकल 89 क्या बताता है? The chairman and deputy chairman of the council of state, ये आर्टिकल 89 बताता है। आर्टिकल 94 क्या बताता है? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के पद का अवकाश, त्यागपत्र और निष्कासन, ये 94 बताता है। ऑलराइट, क्लियर है सभी को?
चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। और यहाँ पे एक 95 भी था ना, वो शायद हम टाइप करना भूल गए, मैं बता देता हूँ। आर्टिकल 95 बता दें दोस्तों, power of the deputy speaker और another person to perform the duties of the office of speaker. ठीक है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन है, कौन सा अनुच्छेद भारतीयों को विदेश जाने का अधिकार देता है? Which article give Indians the right to go abroad. तो ये आर्टिकल कौन सा है दोस्तों? आर्टिकल 21 है भाई, आर्टिकल 21 यानी कि protection of life and personal liberty, ये आपका आर्टिकल 21 बताता है। बाकी आर्टिकल 24 क्या बताता है? Prohibition of employment of children in factories, ये मैं आपको पीछे भी बता के आया था और ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है गाइस, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है कि आर्टिकल 24 में क्या आता है। ठीक है, 21 भी कई बार आ जाता है तो बट आर्टिकल 24 जरूर याद रखिएगा। ऑलराइट, चलिए गाइस अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्यों को शराब पर प्रतिबंध लगाने का अधिकार देता है? जैसे कि आपने देखा होगा या देखा नहीं होगा तो सुना होगा कि बिहार में शराब पर प्रतिबंध लगा है, तो ये कौन सा आर्टिकल राइट देता है कि कोई भी राज्य अपने आ, कोई भी राज्य गवर्नमेंट अपने राज्य में शराब पर प्रतिबंध लगा सकती है? ये आर्टिकल कौन सा है? तो ये आर्टिकल 47 के तहत लगाया जा सकता है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। इसमें आर्टिकल 44 और 48 के बारे में मैं बता देता हूँ। आर्टिकल 44 है दोस्तों uniform code, civil code for citizens, नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता। और आर्टिकल 48 है the organisation of agriculture and animal husbandry, यानी कि कृषि और पशुपालन का संगठन, ये आर्टिकल 48 बताता है। ठीक है गाइस, चलिए जी अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि राष्ट्रपति और उनके अनुच्छेदों के संबंध में निम्नलिखित का मिलान करें। तो इनमें से आपको मैं थोड़ा समय दूंगा इसमें 3-4 सेकंड का, कि मतलब 10 सेकंड तक, कि आप इसको आराम से पढ़ें और आंसर करेक्ट लगाने की कोशिश करें। करिए एक बार ट्राई। तो देखिए दोस्तों, मेरे हिसाब से आपने लगाया होगा आर्टिकल 52 क्या बताता है? आर्टिकल 52 प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में बताता है। अगर आपने यहाँ तक कर लिया होगा तो आप आधे ऑप्शन हटा सकते हैं, जैसे कि डी और ए, क्योंकि पहले का सेकंड होगा, पहले का सेकंड इसमें और इसमें। फिर दूसरा यहाँ पे आता है आर्टिकल 54। आर्टिकल 54 इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट के बारे में बताता है, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट 1 पे चला गया। अब बी का 1, बी का 3 आ गया यहाँ पे, सॉरी बी का 1 है, बी का 1 है, तो अभी भी हम डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। आर्टिकल 58 हमें क्या बताता है? क्वालिफिकेशन ऑफ प्रेसिडेंट। तो क्वालिफिकेशन कौन सा हो गया? आ, ये आ गया आपका 4, तो 4 यहाँ पे इसमें आ गया, बी सी में नहीं आया तो ये भी कट गया, तो आपको ऑटोमेटिक ये हो जाएगा, यानी कि बी राइट आंसर होगा।
समझ गए सभी? तो ऐसे भी आप क्वेश्चन को कर सकते हैं, ये मैंने यहाँ पे बता भी दिया है, आप इसको देख लेना। क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संयुक्त राष्ट्र संघ की अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की ओर इंगित करता है? Which of the following article indicates toward the international peace and security of the United Nation? बताइएगा जरा आंसर क्या होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आर्टिकल 51 हो जाएगा, यह आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए जी, अगला क्वेश्चन है, अगर राज्यसभा के सभापति और उपसभापति मौजूद नहीं हैं तो अध्यक्षता कौन करेगा? If the chairman and deputy chairman of Rajya Sabha are not present then who will preside? तो उस समय दोस्तों deputy speaker of Lok Sabha preside करेगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। मुझे आशा है कि आप लोगों ने भी यही आंसर किया होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और अगर देखिए सेशन मेरे प्यारे दोस्तों पसंद आ रहा है और आपको एक क्वेश्चन समझ आ रहे हैं, प्लीज़ ये लाइक का बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। अभी आपको ब्लैक दिख रहा होगा, इसको ब्लू कर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत का मैग्ना कार्टा के रूप में जाना जाता है? जल्दी से बता दीजिए। अगर आपने पहले भी ऐसा क्वेश्चन पढ़ा है तो आंसर बता सकते हो, अदरवाइज बिल्कुल गलत करने वाले हो। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत का मैग्ना कार्टा के रूप में जाना जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आर्टिकल 12 से 35 तक। आर्टिकल 12 से 35 तक मैग्ना कार्टा के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन आता है आपका, संविधान सभा में कितनी महिलाओं को शामिल किया गया था? How many women were included in the constitution assembly? तो इसमें दोस्तों महिलाओं को, 15 महिलाओं को शामिल किया गया था। बाकी मैं थोड़ा और आपको समझा देता हूँ। संविधान सभा में कुल 389 निर्वाचित सदस्य थे, जिसमें से 15 महिलाएं थी। एक क्वेश्चन तो दोस्तों यही बन जाता है कि कितनी महिलाएं थी, कितने कुल निर्वाचित सदस्य थे, और एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि संविधान सभा में एकमात्र मुस्लिम महिला कौन थी, तो ये बेगम एजाज रसूल थी, ठीक है। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं, ये लो आप इसको जरूर नोट कर लीजिएगा कि आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि elected member of the constitution assembly में कौन एक मुस्लिम महिला थी, तो बेगम एजाज रसूल थी, ये आपको जरूर याद रखना है। क्वेश्चन आता है, सिंधी भाषा को हमारे संविधान की 8वीं अनुसूची में आधिकारिक भाषा की सूची में किस वर्ष शामिल किया गया था? जल्दी बता दीजिए। तो दोस्तों ये शामिल किया गया था 1967 में, यानी कि बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, इसको भी देख लेते हैं कि राज्यों में पंचायत चुनाव कराने के लिए कौन जिम्मेदार है? वो is responsible for holding a panchayati election in states.
तो पंचायती इलेक्शन ऑब्वियसली बात है दोस्तों, आप थोड़ा सा भी दिमाग यूज करेंगे तो आप इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं, स्टेट इलेक्शन कमीशन कराता है, ठीक है। एंड द नेक्स्ट इज, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्य को आ, समान न्याय और मुफ्त विधिक सहायता का अधिकार देता है? कौन सा आर्टिकल देता है ये बताइएगा। चलिए जी, आर्टिकल 39 के बारे में मैं बता देता हूँ। आर्टिकल 39 ये आपका हो जाएगा राइट आंसर। आर्टिकल 43 ए और 48 के बारे में बता देता हूँ। 43 ए क्या बता दोस्तों, आ, उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी को सुरक्षित करने के लिए कदम उठाना। आर्टिकल 48 ए क्या बताता है? पर्यावरण का संरक्षण और सुधार तथा वनों एवं वन्य जीवों की सुरक्षा, ये हमें आर्टिकल 48 बताता है, ठीक है। तो ये दोस्तों आपको याद रखना है। एंड द नेक्स्ट इज, कोई व्यक्ति बिना चुनाव जीते कितने दिनों तक मंत्री रह सकता है? काफ़ी important. How long can a person be minister without winning the election? Without winning the election. तो गाइज देखिए छः महीने तक कोई भी पर्सन मिनिस्ट्री पद पर रह सकता है, कितने? छः महीने तक, ये आपको याद रखना है। ऑलराइट, चलिए, और देखिए प्लीज़ यार लाइक करते रहा करें। चलिए भाई नेक्स्ट। और देखिए गाइज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं, ठीक है। नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा, ठीक है। बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास notifications आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.